दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि अगर आपका राशन कार्ड बना हुआ है लेकिन आपके राशन कार्ड में जितने भी सदस्य हैं, जितने भी मेंबर हैं, उनमें से कोई भी एक सदस्य का नाम आप डिलीट करवाना चाह रहे हैं, चाहे वो सदस्य का जैसे मृत्यु हो गया हो या फिर आपके बच्चे का नाम है लेकिन उनके शादी हो जाने के कारण उन्हें अलग से उनको अपना राशन कार्ड बनवाना है, तो वैसे स्थिति में भी दोस्तों आपको पहले राशन कार्ड से नाम डिलीट करवाना होगा। तो आगे इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप पूरे बारीकी से राशन कार्ड में नाम डिलीट करवाने का कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं, तो वीडियो को अंत तक देखते रहिए। मेरा नाम है राजकुमार और आपका अपना ही चैनल Raj helps में आपका स्वागत है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो में से पहले हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक कर दीजिए और इसी तरह की जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को ऑन कर लीजिए।
तो दोस्तों
दोस्तों राशन कार्ड में से नाम डिलीट करवाना चाह रहे हैं तो इसके लिए आपको ऑनलाइन आवेदन करना होगा। पहले क्या थे दोस्तों कि ये सभी प्रोसेस ऑफलाइन होते थे, बार बार आपको ब्लॉक में चक्कर लगाना पड़ता था, लेकिन अब बिहार सरकार द्वारा इन्हें ऑनलाइन कर दिया गया, तो कहीं भी आपको जाने की जरूरत नहीं है, घर बैठे खुद से ऑनलाइन आवेदन करके अपने राशन कार्ड में कोई भी सदस्य का नाम डिलीट करवा सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन करने के लिए सबसे पहले आपको इस वेबसाइट पर आना होगा। इस वेबसाइट पर आने के लिए सबसे पहले आपको कोई भी ब्राउजर में टाइप करना है raj helps dot in. Raj helps dot in लिख के जैसे ही सर्च करें तो आप इस वेबसाइट पर आ जाएंगे। इस वेबसाइट तक पहुंचने में अगर आपको कोई भी दिक्कत हो रहा हो तो आपके सहूलियत के लिए इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हूं, उस लिंक पे आप जैसे ही क्लिक करें तो आप डायरेक्ट इस वेबसाइट पे आ जाएंगे। अब इस वेबसाइट पर आप जैसे आ जाते हैं सिंपली आपको इस तरह से स्क्रॉल करते नीचे की तरफ आना है और जैसे आप स्क्रॉल करते हैं नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ देखिए आपको सरकारी योजना कैटेगरी में देखने को मिल जाएगा Bihar ration card name add online, Bihar ration card में छूटे सदस्यों का नाम ऑनलाइन जोड़े या हटाए एवं सुधार करे, इस पर आपको इस तरह से क्लिक कर देना है। अब इस पर आप जैसे ही क्लिक करें दोस्तों यहाँ देखिए एक आर्टिकल दिया गया जिनमें पूरे विस्तार से बताया गया कि अगर आपके राशन कार्ड में कोई भी नए सदस्य का नाम जोड़ना चाह रहे हैं या सुधार करना चाह रहे हैं या डिलीट करना चाह रहे हैं तो उसके लिए यहाँ पे पूरे प्रक्रिया बताया गया एक एक करके पूरे विस्तार से पूरे बारीकी से। साथ ही आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट लगने वाले हैं, डॉक्यूमेंट को लेकर भी यहाँ पे जानकारी दिया गया, तो आप इन्हें एक एक करके पूरे बारीकी से पढ़ सकते हैं। अब जैसे आप पढ़ते हैं नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ देखिए स्टेप बाय स्टेप प्रक्रिया भी बताया गया कि आपको कैसे आवेदन करना है, तो इन्हें आप एक एक करके आप जो है पढ़ लीजिए क्योंकि बहुत ही सरल शब्दों में यहाँ पे बताया गया। अब जैसे आप पढ़ते हैं नीचे की तरफ आएंगे दोस्तों तो यहाँ देखिए आपको इंपॉर्टेंट लिंक सेक्शन देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे देखिए ration card name add online apply click here, simply आपको क्लिक here पे क्लिक कर देना है। क्लिक here पे आप जैसे ही क्लिक दोस्तों अब आप rc ऑनलाइन पोर्टल पे आ जाएंगे। अब यहीं से दोस्तों आप राशन कार्ड में नाम सुधार करने के लिए या फिर डिलीट करने के लिए आवेदन कर पाएंगे। आपको इस तरह से स्क्रॉल करते नीचे की तरफ आना है और यहाँ पे देखिए आपको लॉगिन बटन देखने को मिलेगा, सिंपली आपको लॉगिन बटन पे क्लिक कर देना है। अब जैसे आप लॉगिन बटन पे क्लिक करें दोस्तों इस तरह से आप मेरी पहचान के पोर्टल पे आ जाएंगे।
अब आपको पहले मेरी पहचान का आपको जो है यहाँ पे लॉगिन आईडी पासवर्ड बनाना होगा। उसके लिए आपको इस तरह से उसको नीचे की तरफ आना और यहाँ देखिए आपको साइन अप फॉर मेरी पहचान, इस पर आपको इस तरह से क्लिक करना है और यहाँ पे कुछ बेसिक सा डिटेल भर के आपको यूजर आईडी पासवर्ड इनका बना लेना है। मेरी पहचान का यूजर आईडी पासवर्ड कैसे बनाएंगे उस पर हमने पहले से वीडियो बना रखे हैं, तो अगर आप वो वीडियो को देखना चाहते हैं तो ऊपर आई बटन में या फिर इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में वो वीडियो का लिंक मिल जाएगा, तो उस वीडियो को देख के बहुत ही आसान तरीके से मेरी पहचान का लॉगिन आईडी पासवर्ड बना लीजिए। एक बात दोस्तों मैं जरूर कहना चाहूँगा कि मेरी पहचान का लॉगिन आईडी पासवर्ड बनाने से पहले आपको कुछ महत्वपूर्ण जानकारी होना चाहिए। अगर आप अपने राशन कार्ड में नाम सुधार करने को लेकर या डिलीट करने को लेकर या फिर नए सदस्यों का नाम जोड़ने को लेकर आवेदन करना चाह रहे हैं तो मेरी पहचान का जो आप लॉगिन आईडी पासवर्ड बनाएंगे, जो राशन कार्ड में आप सुधार करना चाह रहे हैं वो राशन कार्ड जो भी महिला के नाम से बना हुआ है उसी महिला के नाम से आपको यहाँ पे मेरी पहचान का लॉगिन आईडी पासवर्ड बना लेना है। किसी कारणवश दोस्तों अगर वो महिला नहीं है तो उस केस में उसके राशन कार्ड में जितने भी मेंबर हैं उन्हीं मेंबर में से किसी एक मेंबर के नाम से आवेदन करना होगा। लेकिन आवेदन कब करेंगे? जब वो जो सो आपके घर के हेड मुखिया नहीं रहेंगे तब। लेकिन अगर वो हेड मुखिया है तो उस केस में उसी के नाम से आपको आवेदन करना होगा। तो पहले आप मेरी पहचान का लॉगिन आईडी पासवर्ड बना लीजिए। अब जैसे आप लॉगिन आईडी पासवर्ड बना लेते हैं, सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ जो लिखा है साइन इन, इस पर आपको इस तरह से क्लिक कर देना है। अब इस पर आप जैसे ही क्लिक, दोस्तों यहाँ देखिए आपको तीन ऑप्शन देखने को मिलेगा लॉगिन करने के लिए। तो आपको सिंपली क्या करना है, ये जो सेकंड नंबर में दिया गया मोबाइल, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे दोस्तों आपको वही वाले मोबाइल नंबर एंटर करना है जो मोबाइल नंबर के माध्यम से आपने लॉगिन आईडी पासवर्ड बनाया है। उसका दोस्तों यहाँ पे दो बॉक्स देखने को मिलेगा, इस दोनों बॉक्स पे इस तरह से क्लिक करना है और साइन इन बटन पे क्लिक कर देना है। अब जैसे आप साइन इन बटन पे क्लिक करें तो आपके नंबर पे ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी आपको दर्ज करना है और वेरीफाई बटन पे क्लिक कर देना है। अब वेरीफाई बटन पे आप जैसे ही क्लिक दोस्तों आप इस तरह से लॉगिन हो जाएंगे। अब लॉगिन होने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको ऊपर में अप्लाई वाले ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। सिंपली आपको अप्लाई वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। अप्लाई वाले ऑप्शन पे आप जैसे ही क्लिक दोस्तों इस तरह से आपको यहाँ पे टोटल तीन ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो सबसे लास्ट में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा अप्लाई फॉर करेक्शन, इस पे आपको क्लिक कर देना है। अप्लाई फॉर करेक्शन पे आप जैसे ही क्लिक दोस्तों तो अब आपको यहाँ पे राशन कार्ड नंबर एंटर करना होगा। तो जो राशन कार्ड में आप सदस्यों का नाम डिलीट करना चाह रहे हैं वो राशन कार्ड नंबर आपको यहाँ पे एंटर कर लेना है और सर्च बटन पे क्लिक कर देना है। सर्च बटन पे आप जैसे ही क्लिक दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह से फॉर्म के रूप में आ जाएगा, जिन्हें आपको एक एक करके पूरे बारीकी से ध्यानपूर्वक भरना होगा। अब दोस्तों ये फॉर्म को आपको कैसे भरना है और किसके नाम से भरना है ये थोड़ा आपको बारीकी से समझना होगा। सबसे पहले दोस्तों के यहाँ पे क्लियर बताया गया कि कार्डधारी का मतलब परिवार की वरिष्ठ महिला से है।
अब यहाँ पे दोस्तों के जो राशन कार्ड में आप नाम डिलीट करना चाह रहे हैं वो राशन कार्ड जो भी महिला के नाम से बना हुआ है या आपके घर की जो हेड मुखिया है उन्हीं के नाम से आपको यहाँ पे आवेदन करना होगा। सीधे शब्दों में बोलूँ तो वो जो राशन कार्ड में आप नाम डिलीट करना चाह रहे हैं वो राशन कार्ड जो भी महिला के नाम से बना है उन्हीं का यहाँ पे आपको डिटेल भरना होगा। इसके बाद आगे की प्रक्रिया में आपको नाम डिलीट करने का ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले यहाँ पे उनका अंग्रेजी में नाम लिखना है, जैसे भी उनका आधार कार्ड पे है, यहाँ पे उनका हिंदी में नाम लिखना है, यहाँ पे उनके पिताजी का नाम अंग्रेजी में लिखना है और यहाँ पे उनके पिताजी का नाम हिंदी में लिखना है। उनका यहाँ से जेंडर सेलेक्ट करना है, कार्डधारी का संबंध स्वयं होगा, उसका जाति श्रेणी यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है और कार्डधारी का आय स्रोत क्या है, कहाँ से उसका इनकम आता है वो आपको यहाँ पे बता देना है। और मासिक आय यहाँ पे आपको यानी कि महीने की कितने कमाई है, तो एक बात ध्यान रखना है कि आपको दस हज़ार से कम ही रखना है, पाँच हज़ार, छः हज़ार, सात हज़ार तक लिख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे देखिए कार्डधारी का आय प्रमाण पत्र संख्या यानी कि जो आय प्रमाण पत्र बना है वो आपको यहाँ पे दर्ज करना है। उसका दोस्तों यहाँ पे परिवर्तन का कारण, अगर कोई परिवर्तन किया तो वो कारण बता देना है। कार्डधारी का बैंक का नाम, कौन से बैंक में उनका खाता खुला हुआ है वो बैंक का नाम सेलेक्ट करना है और यहाँ से उस बैंक के शाखा का नाम सेलेक्ट करना है और जो भी बैंक में उन्होंने खाता खुलाया है उस बैंक का जो आईएफएससी कोड है वो कोड यहाँ पे दर्ज करना है और यहाँ पे खाता संख्या यानी कि अकाउंट नंबर आपको एंटर कर लेना है और उनके आधार कार्ड पे, कार्डधारी के आधार कार्ड पे जो भी फुल एड्रेस है वो फुल एड्रेस यहाँ पे उनको लिख लेना है और उसके बाद आपको सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। सबमिट बटन पे आप जैसे ही क्लिक दोस्तों अब आपके सामने कुछ इस तरह से फॉर्म के रूप में आ जाएगा। इन्हें आपको थोड़ा बारीकी से समझना होगा। सबसे पहले दोस्तों के ऊपर जो ये तीन कलर दिया गया इन्हें आपको थोड़ा बारीकी से समझना है। अगर आपको इस तरह से लाल शो होता है तो इसका मतलब ये हुआ कि आप राशन कार्ड से कुछ सदस्यों का नाम डिलीट कर रहे हैं। अगर आपको इस तरह से हरा जो शो होता है ग्रीन में तो आप समझ जाएगा कि आप अपने राशन कार्ड में कुछ सदस्यों का नाम सुधार कर रहे हैं, चाहे उनके जो भी गलती है। लेकिन अगर इस तरह से आपको पीला शो होता है तो इसका मतलब ये हुआ कि आप अपने राशन कार्ड में कुछ सदस्यों का नाम ऐड कर रहे हैं। अब आप दोस्तों अपने राशन कार्ड में सदस्यों का नाम डिलीट कैसे करेंगे, तो यहाँ पे देखिए जितने भी आपके राशन कार्ड में सदस्य का नाम ऐड होगा उन सभी का आपको यहाँ पे नाम देखने को मिल जाएगा। हालांकि मैं सिक्योरिटी रीजन से ब्लर किया हूँ और यहाँ पे देखिए लाल कलर में आपको इस तरह से डिलीट बटन देखने को मिलेगा। सिंपली आपको डिलीट बटन पे क्लिक कर देना है। डिलीट बटन पे आप जैसे ही क्लिक दोस्तों तो जो भी सदस्य का आप डिलीट करें इस तरह से लाल कलर में यहाँ पे डिलीट हो जाएगा। लेकिन किसी कारणवश गलती से क्लिक हो गया और उस बीच आप अंडो यानी वापस करना चाहते हैं तो उस बीच आपको अंडो पे क्लिक कर देना है। लेकिन अगर आपने सही व्यक्ति को आप डिलीट करें, सही आप सदस्य को जो डिलीट करें तो उस बीच आपको अंडो पे क्लिक नहीं करना है। अब आपको क्या करना है, submit and go to annexure verification पे क्लिक कर देना है। Submit and go to annexure verification पे आप जैसे ही क्लिक दोस्तों अब आपको यहाँ पे कुछ आपसे जानकारी पूछा जाएगा जिन्हें आपको हाँ या नहीं में जवाब देना है। तो इनमें ज़्यादातर दोस्तों आपको 99% आपको नहीं पे क्लिक कर देना है और उसके बाद आपको simply submit and go for document upload पे क्लिक कर देना है।
Submit and go for document upload पे आप जैसे ही क्लिक दोस्तों, अब आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए बोला जाएगा। तो डॉक्यूमेंट अपलोड करने से पहले आपको कुछ महत्वपूर्ण जानकारी आपके पास होना चाहिए। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे आपको फैमिली यानी कि सभी मेंबर के साथ रियल में जितना अभी के डेट में मेंबर है वो सभी मेंबर के साथ आपको एक ग्रुप फोटो लेना है और वो फोटो पासपोर्ट साइज होना चाहिए और वो फोटो आपको अपलोड करना होगा। जो आप यहाँ पे फोटो अपलोड करेंगे उनका मैक्सिमम जो साइज है वो 100 के बी तक ही अपलोड कर पाएंगे, 100 से ज़्यादा होगा तो अपलोड नहीं करवाएंगे, ये बात आपको ध्यान में रखना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक सिग्नेचर यानी कि जो भी आवेदक, आवेदक मीन्स कि जिसके नाम से राशन कार्ड बना हुआ है, आप अपने घर के जो भी वरिष्ठ महिला के नाम से आप आवेदन दे रहे हैं उनका सिग्नेचर आपको यहाँ पे अपलोड करना होगा। उसके बाद आपको इस तरह से स्क्रॉल करना है। अब यहाँ पे देखिए आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए बोला जा रहा है, जिनमें कि बताया गया कि मैक्सिमम आप एक एमबी तक ही डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकते हैं, ये बात आपको ध्यान में रखना है। तो इनमें आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट देना है पहले आपको वो समझना होगा। सबसे पहले दोस्तों कि जो भी महिला के नाम से आप यहाँ पे आवेदन दे रहे हैं, जो आपके घर के वरिष्ठ महिला है, उनका आपको आधार कार्ड देना है, बैंक पासबुक देना है, जाति प्रमाण पत्र बनाए तो जाति प्रमाण पत्र भी दे सकते हैं, आय प्रमाण पत्र भी अपलोड करना है, लेकिन वो आपको इस डॉक्यूमेंट में नहीं अपलोड करना है, आगे मैं आपको बताने वाला हूँ। तो आपको क्या करना है, जिसके नाम से आप आवेदन करें उनका सारा डॉक्यूमेंट का आपको क्या करना है, सेल्फ अटेस्टेड होना चाहिए, यानी कि जो भी डॉक्यूमेंट आप यहाँ पे स्कैन करके अपलोड करेंगे वो डॉक्यूमेंट पे सिग्नेचर होना चाहिए। अब दोस्तों के जो व्यक्ति का नाम आप डिलीट करें उस व्यक्ति का अगर मृत्यु हो गया है तो उस केस में मृत्यु प्रमाण पत्र का भी स्कैन कॉपी अपलोड करना है और उनका आधार कार्ड का भी स्कैन कॉपी आपको अपलोड करना होगा। लेकिन जो व्यक्ति का नाम आप डिलीट करें अगर वो व्यक्ति की मृत्यु नहीं हुआ तो उस केस में उनका आधार कार्ड का स्कैन कॉपी लगने वाले हैं। मैं फिर से पुनः कहना चाहूँगा कि यहाँ पे जो भी आप डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे वो सेल्फ अटेस्टेड होना चाहिए, यानी कि उस डॉक्यूमेंट पर सिग्नेचर होना चाहिए। अब आपको इस तरह से स्क्रॉल करना है और यहाँ पे दोस्तों आपको एक और डॉक्यूमेंट अपलोड करना होगा, इनकम सर्टिफिकेट यानी कि आय प्रमाण पत्र। आय प्रमाण पत्र जो आप अपलोड करेंगे दोस्तों वो उनके नाम से अपलोड करना है या उनके नाम से बना हुआ होना चाहिए जिनके नाम से आप आवेदन दे रहे हैं। घर के वरिष्ठ महिला, किसी कारणवश अगर आप उनके नाम से आवेदन नहीं करें तो जिनके नाम से आप आवेदन करें उन्हीं का आपको डॉक्यूमेंट देना होगा। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, इस तरह से यहाँ देखिए एक घोषणा पत्र दिया गया जिन्हें आपको पूरे बारीकी से पढ़ लेना है। अब यह सब पढ़ने के बाद दोस्तों ये जो बॉक्स दिया गया इस बॉक्स पे क्लिक करना है और upload document and final submission पे क्लिक कर देना है। Upload document and final submission पे आप जैसे क्लिक दोस्तों तो यहाँ पे आप जो भी डॉक्यूमेंट सब अपलोड किए होंगे वो डॉक्यूमेंट का प्रीव्यू आपको देखने को मिल जाएगा। इन्हें आपको पूरे बारीकी से चेक कर लेना है और चेक करने के बाद दोस्तों के यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा upload document and final submission, फिर से आपको इस पर क्लिक कर देना है। अपलोड फॉर फाइनल डॉक्यूमेंटेशन पे आप जैसे ही क्लिक दोस्तों यहाँ पे आपका इस तरह से सफलतापूर्वक ऑनलाइन आवेदन हो जाएगा।
अब आपको एनक्लोजमेंट यानी कि रिसीविंग डाउनलोड करना होगा, तो उसके लिए आपको सिंपली क्या करना है, डाउनलोड एनक्लोजमेंट पे क्लिक कर देना और आपका रिसीविंग डाउनलोड हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से आप बहुत ही आसान तरीके से आप जो सो राशन कार्ड में कुछ सदस्यों का नाम डिलीट करना चाह रहे हैं तो डिलीट कर सकते हैं। अगर आप कोई भी सदस्य का नाम ऐड करना चाह रहे हैं, जोड़ना चाह रहे हैं, तो उसके लिए आपको कैसे आवेदन करना है उसमें हमने पहले से वीडियो बना रखे हैं। तो अगर आप वो वीडियो को देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में या फिर आई बटन में आपको वीडियो का लिंक मिल जाएगा, तो उस पर क्लिक करके वो वीडियो को देख के बहुत ही आसान तरीके से कोई भी नए सदस्य का नाम आप राशन कार्ड में जोड़ भी सकते हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए और आपके मन में कोई सवाल, कोई कंफ्यूजन या कुछ पूछना हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप बेझिझक हमसे पूछ सकते हैं।